हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शीवम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब टेकलोन चैनल मिस्टर बॉट फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में काफी अदा इंटरस्टिंग ट्रिक लेगा है वह आप सभी के लिए फ्रेंड्स गर्मी का टाइम चल रहा है और आप ये देखते हैं कि आपके कंप्यूटर जो है काफी अदा हीट करने लगता है सीप्यू का फैंड जो है काफी अदा स्पीड में चलता है और गरम हवा फैक ने लगता है तो friends काफी आदा problem face करनी पर जाती है खास तोर पर जो लोग laptop को use कर रहे है desktop user को इतनी आदा problem face नहीं करनी परती लेकिन जो लोग laptop को use कर रहे है उनको काफी आदा problem face करनी पर जाती है तो ऐसे टाइम पर इस problem को कैसे fix करना है आज हम इस वीडियो में जानेंगे तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको Windows में सर्च करना है Power Options ठीक है जैसे आप इस Option को क्लिक करेंगे ये Control Panel के अंदर देखने को मिलता है तो आपके सामने ये Windows ओपन हो जाएगी यहाँ पर आपको क्या करना है एक Suitable Power Plan को Create करना है इस Power Plan को कैसे Create करना है इसका लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में दिवा हुआ है आप उस लिंक पे क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं कैसे आपको Power Plan को Create करना है Power Plan Create करने के बाद अब आप सभी को सबसे पहले ये चेक करना है कि आपके सिस्टम में आपको TextWare पे जाना है और यहाँ पे देखना है Performance में आपके Computer में Virtualization जो है Enable है यह Disable अगर यहाँ पे आपको पहले से Enable देखने को मिलती है तो Friends अच्छी बात है अगर आपको यह Disable देखने को मिलता है यह Option तो आप Bio Settings में जाके इसको Enable कर सकते हैं वहाँ पे आपको Virtualization Technology देखने को मिलेगा Enable or Disable तो उसे आपको Enable कर देना है Enable करने के बाद अब आपको जाना है System Properties के अंदर जैसी है System Properties के अंदर आएंगे तो यहाँ पे आपको कुछ चीजों को Verify करना है आपके Computer में Minimum RAM 4GB होनी चाहिए अगर आपको यह Trick Apply करनी है चाहते हैं कि यह अच्छे खासी आपके System में Performance Increase हो तो Minimum 4GB RAM होनी चाहिए अगर इससे कम RAM है तो Friends इस Trick को Apply मत कीजेगा ठीक है और आपको यह भी देखना है कि आपके System का जो Processor है वो Second Level की Address Translation जो है Support करता है या नहीं मैं आपको यह बताता हूँ अगर आपके पास Second Generation का Processor है तो Friends Intel AMD के तो Friends यह Support करते हैं Maximum Case में अगर आपके पास इससे भी जादा पुराना अगर कोई Processor है तो इसको आप Enable मत कीजेगा ठीक है यह भी मैं आपको बता देता हूँ बस इतनी चीजे Verify करने के बाद आपको जो है कुछ नहीं करना Simply Run में जाना है और यहाँ पर Type करना है Optional Features ठीक है यह Command आपको यहाँ पर Type करनी है और आपको करना है OK OK प्रेस होने के बाद आप सभी के सामने यह Windows Feature नाम की Windows जो है Open हो जाएगी यहाँ पर आपको कुछ service जो है पहले से आपको देखने को मिलेगी जो की enable है और बहुत साजी service आपको पहले से disable देखने को मिलेगी अब आपको यहाँ पर क्या करना है Hyper V वाले option को enable करना है इस option को enable करने से friends क्या होगा आपके system में वर्चुल मशीन जो है create हो जाएगी लेकिन friends हमें वर्चुल मशीन यूज नहीं करना है friends यह वो ही feature है जो हम वर्चुल मशीन में यूज करते हैं ठीक है बहुत सारे operating systems अगर आपको अपने system में single OS में यूज करना है यह अपने आप ही system required files अपने system में find कर लेगा खुद ही और आपको system restart के लिए बोलेगा क्या करना है बस आपको इस सारे changes होने के बाद system को restart कर देना है restart now इसको click करने के बाद आप खुद देखेंगे जब आपका system boot होगा first time तो आप खुद ही आपको पता चल जाएगा कि आपका जो CPU है देखना उसका fan जो है वो भी आवाज नहीं करेगा और performance भी काफी अदा stable हो जाएगी और heating issues भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे सबसे आदा फरक जो है friends laptop users को देखने को मिलेगा फ्रेंड्स आप मेरे को comment में जरूर बताना आपको क्या क्या performance जो है आपको देखने को मिली है वाकि में performance increase हुई है या नहीं यह सारे चीज़े जो है मेरे को आप comment में जरूर बताना इस वीडियो को regarding कोई भी दिक्कत है तो friends नीचे comment में मेरे से जरूर बताना मैं आपसे भी का reply जो हूँ जरूर करूँगा तो मिलता हूं friends मैं आपसे भी से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद वंदे मातर